आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे यूट्यूब चैनल Om Graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस ट्यूटोरियल में हम बात करने वाले हैं कि कोई भी फोटो का अगर पीडीएफ बनाना हो तो किस तरीके से बनाएंगे, या फिर अगर आप एल्बम डिजाइन करते हैं और एल्बम डिजाइन जो आप किए हैं उसका पीडीएफ बनाना है। जैसे आप 25 पेज का एल्बम डिजाइन किए हैं, 25 पेज का पीडीएफ क्रिएट करना हो तो किस तरीके से उसका पीडीएफ बनाएंगे फोटोशॉप में। तो आज उसी का ट्यूटोरियल हम लेके आए हैं। तो हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और फोटोशॉप में कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल हम आपके सामने जरूर लेके आएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, ये मेरे पास फोटो है इस टाइप का और इसको हम पीडीएफ बनाएंगे। तो किस तरीके से इसका पीडीएफ बनता है, तो मान के चलिए ये फोटो आपने डिजाइन किया है फोटोशॉप में या फिर कोई भी अदरवाइज कोई भी सॉफ्टवेयर में एल्बम का आप डिजाइन किए हैं और इस तरीके का आउटपुट आपके पास आया है और आपको पीडीएफ बनाना है। तो फटाफट से आ जाते हैं हम फोटोशॉप के अंदर। ये देखिए फोटोशॉप मेरा ओपन हो गया। फोटोशॉप ओपन हो जाने के बाद आपको फाइल में जाना है और यहाँ देखिए ऑटोमेट का एक ऑप्शन होगा। फाइल में जाने के बाद ऑटोमेट, वहाँ पे आपको देखिए यहाँ दिखेगा पीडीएफ परफॉर्मेंस। यहाँ पे पीडीएफ परफॉर्मेंस पे क्लिक कर लेना है आपको। इस तरीके का एक डायलॉग बॉक्स ओपन होके आ जाएगा आपके सामने। इस तरीके का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। इसके बाद यहाँ से ब्राउज पे क्लिक करना है। यहाँ ब्राउज है, ब्राउज पे जहाँ आपका फोटो रखा हुआ है, जहाँ जिस फोल्डर में आप फोटो रखे हैं एडिट करके, उस फोटो को यहाँ से आपको इंपोर्ट कर लेना है, ओपन कर लेना है। तो हम देखिए एक फोल्डर में रखे थे, ये देखिए फाइनल एल्बम 2022, ये फोल्डर है मेरा। इसको कंट्रोल ए प्रेस करके ओपन कर लेना है। ये देखिए यहाँ फाइल सबका दिखा दिया है। बाकी सेव एज में मल्टी पेज डॉक्यूमेंट है, इस पे क्लिक करके रखना है। उसके बाद बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड आपको मतलब बैकग्राउंड में किस कलर चाहिए, वाइट है, ग्रे है, ब्लैक है, तीन कलर होता है। तो वाइट जनरली वाइट ही रहता है। अब यहाँ अगर फाइल नेम पे टिक मार देते हैं तो फाइल का नाम दिखाएगा वहाँ पे। तो फाइल नेम का हमें ज़रूरत नहीं है, लेकिन दे सकते हैं, क्योंकि अगर क्लाइंट बोल दिया है कि हमको पेज नंबर चार में आ, कुछ चेंज करवाना है तो वो सुविधा यहाँ पे आ सकता है, तो आप फाइल नेम दे सकते हैं। फॉन्ट साइज, फॉन्ट साइज आप इतना रखिए, बहुत है। उसके बाद इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करना है। इतना होने के बाद सिर्फ आपको यहाँ पे सेव पे क्लिक कर लेना है। सेव पे हमने क्लिक कर लिया। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको जहाँ आउटपुट इसका सेव करना है तो वहाँ सेव हमने डेस्कटॉप पे किया और यहाँ पे पीडीएफ का नाम दे दिया। मान के चलिए कुछ भी नाम दे दिए, दीपक पीडीएफ, ठीक है। अब यहाँ सिर्फ सेव पे क्लिक कीजिए। सेव पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरीके का एक डायलॉग बॉक्स और ओपन होके आ गया। ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा, इसमें तीन चार ऑप्शन है, जनरल है, कंप्रेस है, आउटपुट है, सिक्योरिटी है। तो जनरल में आपको जनरल कुछ नहीं करना है। कंप्रेसिंग जो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको ध्यान देना है, ध्यान ये देना है कि अगर आप ये एल्बम को लाइव भेज रहे हैं प्रिंट के लिए तो उसका क्वालिटी सेम होना चाहिए जो आप फोटोशॉप से आउटपुट किए हैं। और अगर ये कस्टमर को भेज रहे हैं दिखाने के लिए कि आपका एल्बम रेडी हो गया है, आप इसे चेक कर लीजिए, तो उसका क्वालिटी लो करके ही भेजा जाता है, क्योंकि अगर उसको ओरिजिनल क्वालिटी में भेज दीजिएगा तो बात बाकी हो सकता है कि वहाँ आपका वो एल्बम प्रिंट कर ले, फिर आपको कॉल भी नहीं करेगा। तो कस्टमर को जब भी आप पीडीएफ भेजिए तो उसका क्वालिटी लेस करके ही भेजिए तो ज़्यादा बेहतर होता है। तो यहाँ देखिए कंप्रेसिंग में जेपीजी जेपीजी रहने दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ इमेज क्वालिटी, तो इमेज क्वालिटी में अगर आप लैब भेज रहे हैं तो उसको हाई कर लीजिए और कस्टमर को भेज रहे हैं तो आप लो कर लीजिए। यहाँ कस्टमर को हमने भेज रहा है, लो कर लिए। अब सिर्फ देखिए यहाँ पे करना है सेव पीडीएफ। सेव पीडीएफ जैसे ही कीजिएगा वो बारी बारी से जितना हमने सीट बनाया था वो सीट आते जाएगा और पीडीएफ में कन्वर्ट होते चला जाएगा। उसके बाद एक आपको मिल जाएगा पीडीएफ इसका, जहां पे आप इसका आउटपुट रखे होंगे। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा। हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए और ये वीडियो अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। फोटोशॉप में कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं, हम उस टाइप का ट्यूटोरियल आपके सामने जरूर लेके आएंगे। अब देखिए ये इसका आउटपुट कैसा आता है वो हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए फाइनली मेरा पीडीएफ बन गया होगा। हमने डेस्कटॉप पे सेव किया था पीडीएफ दीपक नाम से। इसको हम खोलेंगे और खोलने के बाद देखिए इस तरीके का ये पीडीएफ बन के आ गया है। इस तरीके का पीडीएफ आप बना सकते हैं, बहुत ही आसान है, इजी है। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ट्यूटोरियल आपको पसंद आएगा। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।